बहुत इंपॉर्टर वीडियो क्योंकि MCC ने Information Browser को Release कर दिया है जैसा मैंने बोला था कि इस बार Conseling में काफी Changes हो सकते हैं वही यहाँ पर भी है और सबसे Important बात यह है कि इस बार Conseling को थोड़ा सा और टफ किया है जिससे कि Seat Blocking को रोका जाए और जो बच्चे Decision लेते हैं कि Seat को छोड़ दिया जाए या फिर Seat को Upgrade चूज किया जाए ऐसे बच्चों के लिए भी साउधान रहने की ज़रूद है क्योंकि बहुत सारे Changes हैं किस Condition में आपको Fresh Registration इस बार करना पड़ेगा क्योंकि इस बार Round 3 और इस्टे कॉंस्लिंग दोनों में आपको Fresh Registration करने पड़ेगा यह मैटर नहीं करता कि Round 1, Round 2 में क्या आप Registrated है या नहीं है तो Calculative Decision आपको लेना पड़ेगा कि अगर आपको लगता है कि Round 1, Round 2 में आपको सीटे नहीं मिलेंगे ठीके, Registration Fees तो Lapse हो जाती है ठीके, Security Money भी कुछ कंजिरिशन में Lapse हो जाती है, वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा ध्यान से देखिएगा, सुरू से लेकर रास देखिएगा पूरा ड्राउट में से लेकर इस टरे तक किस तरह से आप प्रोसेस करेंगे, यह इस वीडियो में बताया है चलिए, शुरू करते हैं Flow chart समझ लेते हैं हम लोग Online MCC की website पे हम जाएंगे यहाँ पे आप registration कर सकते हैं, payment of fees कर सकते हैं registration और security deposit registration fees जो होती है, वो non refundable थे security is what you, आपकी refundable भी होती है लेकिन बहुत सारी ऐसी condition थे, जहाँ पे security deposit को refund नहीं किया जा सकता है वो हम इस वीडियो में बात करेंगे MCC की website में आप choices को log और modify कर सकते हैं और processing of result भी यहीं पे होता है आप सबसे पहले बात किलते है round 1 की, जो कि बहुत ज़्यादा important है round 1 में मान लिजिए आपने choices भरी और आपको आप constitute मिला नहीं कोई भी seat नहीं मिली है, तो आप directly round 2 में सीधे जा सकते हैं अगर मान लिजिए round 1 में आपको seat a lot हो गई है, ठीक तो आपके साथ कुछ conditions बनेंगी पहला, पहला condition यह है कि आप उस institute में report करिए जो आपको मिला हुआ है, ठीक है admission formalities, document के साथ आप जा सकते हैं दूसरा यह, जो maximum बच्चे round 1 में करते हैं कि जो भी allotted institute है उसमें report ही नहीं करते हैं, वो free exit कर लेते हैं, उस condition को हम free exit बोलते हैं अब आप allotted college में जाते ही नहीं है, ठीक, अगर आप allotted college में जा रहे हैं तो दो options आपके पास है, या तो आप चाहते हैं कि round 2 में भी upgrade चूज करें तो भी आप कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं कि नहीं, यह हमारा final institute है जो हमने चाहा, वही हमको round 1 में मिल गया, तो आप उसी institute में आप अपनी study को continue कर सकते हैं अगर आप willingness करते हैं, round 1 से round 2 में upgrade चूज करते हैं, तो सीधे आप round 2 की counseling में जा सकते हैं ठीके, तो यहाँ पे यह सारे बच्चे आ जाते हैं, और यहाँ पे round 1 की जो choice feeling है आपकी, वो null and void हो जाती है round 2 में फिर से आपको choice feeling करनी पड़ेगी, ठीके, अब बात कर लेते हैं second round की second round में अगर seat allotment नहीं होता है, पहला condition, अगर नहीं होता है, तो आप further round में जा सकते हैं, कोई issue नहीं है round 1 में भी नहीं मिला, round 2 में भी नहीं मिला, तो सीधे third round में आप जा सकते हैं, वहाँ try कर सकता है अगर आपको round 2 में seat हैं मिली, तो दो-तीन condition बनती है, अगर आप round 1 से upgrade करके आए हैं, ठीके, तो आपको round 1 में जो allotted seat हैं, जहाँ पे आपने ग्रेट चूस किया था, वहाँ से relieving later ला के round 2 में आपको आना पड़ेगा, यहाँ पे आपको seat हैं join करनी पड़ेगी, अब देख अगर आपको round 2 में seat मिली है, और आप उसको report नहीं कर रहे हैं, या फिर उसको join नहीं कर रहे हैं, तो आपकी जो security मनी है, वो lapse हो जाई, round 2 के बाद ही यह सुरू होना, सुरू हो जाता है, ठीके, अगर इसके अलामा, अगर आप report करते हो, ठीके, report to allotted college complete admission formalities, can upgrade but cannot resign, यहाँ पे आप round 2 में आप अगर आप report करते हो, तो यहाँ पे आप upgrade तो choose कर सकते हो, लेकिन round 2 में seat को resign नहीं कर सकते हो, ध्यान दीजिएगा, बहुत तगड़ा rule बन चुका है, round 2 की seat को आप resign नहीं कर सकते हैं, आप upgrade भले choose कर सकते हैं, लेकि round 2 की seat को resign नहीं कर सकते हैं, जान लीजिए, ठीक है, इसके अलामा, अगर आपको round 2 में भी seat नहीं मिली हुई है, ठीक है, तो यहाँ पे आपकी counselling exit हो जाएगी, मिस खतम आपकी counselling, ठीक है, round 3 का process बिलकुल different होगा, round 3 में क्या होगा, यह देखिए, round 3 में fresh registration choice filling for round 3, round 2 choices will be, मतब आपक अगर seat नहीं भी मिली हुई है, फिर भी round 3 में आपको fresh registration करना पड़ेगा, या तो आप directly round 3 में registration करिए, round 1, round 2 में ना करिए, अगर आपको लगता है कि seat नहीं मिली, ने तो round 3 में तो आपको fresh registration करना ही करना है, ठीक है, अगर यहाँ पे seat a lot हो जाती है, ठीक है, तो आप report institute को ठीक है formalities पूरी करिए और अगर आप upgrade करते हैं ठीक है upgrade चूज किये हुआ है तो round two का जो relieving later है उसके साथ आप report करिए round three की seat को ठीक है और round three में भी अगर आप join कर लेते हैं तो upgrade भी नहीं कर सकते हैं resign भी नहीं कर सकते हैं round three के बाद maximum counseling आपकी खतम हो जाएगी अगर आप seat allot हुई है round three में ठीक है जान लीजे बहुत important rule है round three में अगर आपको seat allot हुई है और आप उसको join नहीं करना चाहते हैं तो exit आप कर सकते हैं ठीक है exit with forfeit elimination cannot participate in further round of counseling आप round three के बाद तो कोई counseling आगे आप process ही नहीं कर पाओगे यहां से आपकी counseling खतम हो जाएगी अगर आपको यहां पे seat नहीं मिलती है round three में ठीक है seat नहीं मिलती है ठीक है तो आप eligible होंगे stay counseling के लिए ठीक है कहने का सीधा सीधा मतलब round three maximum candidates के लिए यह final round हो जाता है इसके बाद की counseling के ओल उनी बच्चों के लिए होती है जिनको कहीं पर भी कुछ भी seat नहीं मिली होती है ठीक है stay counseling में भी fresh registration आपको करना पड़ेगा fresh registration और choice filling ठीक है अगर यहां पर आपको seat part हुई है और आप join नहीं करना चाहते है तो आपको fees तो आपकी सारी security goodies जमा हो जाएगी और एक साल के लिए eliminate हो जाओगे नीट का exam दे ही नहीं पाओगे ठीक है तो बहुत ध्यान से आप counseling part speed करेंगे क्योंकि round 3 और stay round इन दोनों में आपको fresh registration करना पड़ेगा ठीक है round 2 तक तो ठीक है सारा चल जाएगा लेकि round 3 और round 4 में आपको fresh registration करना पड़ेगा और जब upgrade आप choose करें तो ध्यान से choose करें क्योंकि ये counseling का rule काफी change हुआ है और यहाँ पे seat vlogging जैसे मैंने बताया है को avoid करने के लिए ही ये सारा rule बना हुआ है